वेल विवर आज हम सी कहेंगे अगर हमें कोई भी पाष्ट की हैबिट सो करानी है या प्रेजेंट की हैबिट सो करानी है तो कैसे यूज करेंगे जैसे कुछ एक्जमपल से देखेंगे मैं क्रिकेट खेला करता था या मैं मंदर जाया करता था मैं चोकलेट खाया करता था या आपको कभी भी पाष्ट की habits रो करना है तो आप यूज करेंगे used to जैसे मैं cricket खेला करता था subject plus used to plus verb की first form वर्ब की first form क्यों आगी उसका भी reason होता है जैसे मैं cricket खेला करता था I used to play cricket यहाँ पर जो used to verb जो आपका word आ रहा है वो as a model verb की तरह जैसे मैं मंदर जाया करता था I used to go to temple या रोहन अंग्रेजी पढ़ाया करता था रोहन यूज टू टीच इंग्लिस यदि हमें present habits तो करना है तो आप यूज करोगे be plus used to plus verb के साथ ing form जैसे हमने देखा है मैं अंग्रेजी पढ़ाने का सौकीन हूँ तो आप बोलेंगे I am used to teaching English रोहन मंदर जाने का सौकीन है रोहन is used to going to temple या उसका भाई लड़ने का सौकीन है his brother is used to fighting और आप बोल सकते हो मेरा दोस्त कार्टून देखने का सौकीन है my friend is used to watching cartoon और या बोल सकते हो आप बोल सकते हो आप वह लड़का पबजी खिलने का सौकीन है that boy is used to playing PUBG और आप बोल सकते हैं जब भी आपको past की habits हो करना है तो आप यूज करोगे subject plus used to plus manwork की first form और जब भी आपको present की habits हो करना है तो आप बोलोगे subject plus B की form बी की form इजे मार वाजबर या बिल भी सेल भी यह सबा सकते है plus used to plus manwork के साथ ing form ओके थैंक्यू